Hello everyone, welcome to my channel stock satellite. चलिए देख लेते हैं आज मार्केट कैसा गया, कल मार्केट कैसा जा सकता है, उसके पीछे क्या लॉजिक है एंड कल intraday के लिए कौन कौन सा स्टॉक अच्छा मोमेंटम दे सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले मैंने अपने चैनल पे एक नया वीडियो आज ही अपलोड किया है जिसका नाम मैंने दिया Let's Talk, जिसमें आप ही के दिए हुए जो प्रॉब्लम्स है, आप जो ट्रेडिंग में प्रॉब्लम फेस करते हैं उसका मैं आप लोगों से बातचीत करता हूँ, थोड़ा कम्युनिकेट करता हूँ। और आज का टॉपिक था हम लोग का ट्रेडिंग साइकोलॉजी माइंडसेट और कैसे आप जब आप लॉसेस में हो तो लॉसेस से आप कैसे रिकवर कर सकते हो। मैंने अपने ट्रेडिंग सेशन में जो मैंने ट्रेडिंग का करियर है उसमें मैंने जो लॉसेस किए थे उस लॉसेस से मैंने कैसे रिकवर किया वो सारे चीज़ के बारे में उस वीडियो में मैंने डिटेल में डिस्कस किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा, इस वीडियो के टॉप राइट कॉर्नर पे आई बटन में उस वीडियो का भी लिंक मिल जाएगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और एक वीडियो मैंने सैटरडे को भी अपलोड किया था जिसमें मैंने अगर आप ट्रेडिंग में मतलब ट्रेड कोई भी लेते हो, एंट्री करते हो और मार्केट वहीं से पलट जाता है, आपके अगेंस्ट में जाने लगता है, बाई करते हो नीचे आ जाता है, सेल करते हो ऊपर चला जाता है, ये सारे प्रॉब्लम्स अगर आप फेस करते हो तो उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो डाला है, उसमें मैंने एक नया सेटअप के बारे में डिस्कस किया है, वो भी वीडियो आप चेकआउट कर सकते हो। दोनों वीडियो के लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, नहीं तो आप पिन कमेंट में जाके चेक कर सकते हो, ये सारे वीडियो का लिंक आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा। एनीवे वीडियो में आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले bank nifty देख लेते हैं फिफ्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में। bank nifty में आज अराउंड 230 पॉइंट्स के आसपास गैप अप खुला। गैप अप खुलने के बाद 50 मिनट्स के टाइम फ्रेम में एक बहुत बड़ा डोजी कैंडल हम लोग को दिखा और सारा दिन मार्केट इसी डोजी कैंडल के अंदर कंसोलिडेट टू साइडवाइज मार्केट रहा। मार्केट में आज मोमेंटम नहीं था, कंपेयर टू निफ्टी आज बहुत अच्छा मोमेंटम किया, उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी के टाइम पे। लेकिन आज सबसे पहले इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में बात कर लेते हैं। अभी देखिए यहाँ पे एक बॉक्स पैटर्न मैंने ड्रॉ किया है और सारा दिन इसी रेंज के अंदर मार्केट था। यहाँ पे एक ट्रेड लाइन भी मैंने ड्रॉ किया है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट चीज़ है हम लोग को डेली टाइम फ्रेम में अगर जाएँ, यहाँ पे आप देख सकते हो मार्केट अपर लेवल्स पे, ये हम लोग का ऑल टाइम हाई है 41,850 के आसपास है और मार्केट इसीलिए ऑल टाइम हाई हाई के पास आके मार्केट कंटिन्यूसली एक रेंज के अंदर ट्रैप है। वो रेंज है 41,530 और नीचे है forty thousand, forty thousand eight eighty, मतलब 41,000, मतलब पाँच सौ छः सौ पॉइंट के अंदर मार्केट कंटिन्यूसली ट्रेड कर रहा है। और कंजिक्यूटिव एक वीक तो हो चुका है, one two three four five five six days से कंटिन्यूसली एक ही पर्टिकुलर रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। तो अगर इस लेवल का ब्रेकआउट होता है तो ऑल टाइम हाई तो ठीक है, उसको छोड़ के भी मार्केट बहुत ही अच्छा अपसाइड मोमेंटम कर सकता है। तो जितना दिन यहाँ पे ट्रेड करे उतना अच्छा है, क्योंकि क्या होता है हम लोगों को पता ही है, अगर मार्केट ऊपर आया आने के बाद यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है जहाँ से ऑल टाइम हाई है, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, अगर यहाँ पे आगे मार्केट टाइम स्पेंड करता है तो जितना टाइम स्पेंड करेगा उतना यहाँ पे बायर्स एक्यूमुलेटेड एक्यूमुलेशन होगा। उसके बाद अगर इसका ब्रेकआउट करता है तो हम लोग उस ब्रेकआउट को ऑथेंटिक मानते हैं। तो क्योंकि इतना टाइम स्पेंड करने के बाद ब्रेकआउट करता है तो रुकेगा नहीं, तो अपसाइड में एक डायरेक्शनल अच्छा मोमेंटम हम लोग को आने वाले टाइम में दिख सकता है। अभी अगर अपसाइड में ब्रेकआउट करता है तो अपसाइड में, डाउन साइड में ब्रेकआउट करता है तो डाउन साइड में भी एक डायरेक्शनल मोमेंटम मिलने का चांसेस है। लेकिन अभी मैं अपना व्यू बुलिश रखना पसंद करूंगा, उसके लिए बहुत सारे रीजंस है। वीकली एनालिसिस के वीडियो में वो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ।
एनीवे फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम में वापस चलते हैं। कल का क्या प्लानिंग रहेगा उसके बारे में डिटेल में बात कर लेते हैं और मैं अपना जो लाइन से ऑन कर देता हूँ। अभी देखिए कुछ दिन से पर्टिकुलरली एक ही रेंज पे ट्रेड कर रहा है तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ बताने लायक है नहीं। अपर साइड में हम लोग का रेंज है forty one thousand five thirty, उसके बाद forty one thousand four hundred, ये सौ पॉइंट टू हंड्रेड ट्वेंटी पॉइंट्स का रेंज है। और नीचे है 41,000 से लेकर 40,880 का 120 पॉइंट्स का नीचे एक रेंज है। मार्केट इसी रेंज के अंदर कंटिन्यूअसली ट्रेड कर रहा है तो यहाँ पे बताने लायक कुछ है ही नहीं। कल क्या हो सकता है उसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। कल मार्केट में दो चीज़ होने का चांसेस मुझे ज़्यादा लग रहा है। एक तो होने का चांस है कि मार्केट कंटिन्यूअसली थ्री बार इस लेवल को टेस्ट कर चुका है तो थोड़ा बहुत वीक हो चुका है। अगर मार्केट कल एक चांसेस है मार्केट गैप अप खुल जाए, क्योंकि आप देख सकते हो निफ्टी 18,000 के ऊपर आज क्लोजिंग दिया, बहुत दिन बहुत दिन बाद निफ्टी 18,000 के ऊपर क्लोजिंग दिया है, तो मार्केट का सेंटीमेंट बहुत ही अच्छे से पॉजिटिव दिख रहा है। तो पॉजिटिव सेंटीमेंट में मार्केट अगर गैप अप खुलता है तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो अगर मार्केट 300 के आसपास क्लोजिंग दिया है, अगर ये आज का जो हाई है इसके ऊपर क्लोजिंग देता तो बेटर रहता। एनीवे मार्केट का गैप अप खुलने का चांसेस बहुत ज़्यादा लग रहा है मुझे। अगर कल मार्केट गैप अप खुलता है तो खुलते ही तो मैं कुछ नहीं करूंगा, मैं वेट करूंगा। अगर forty one thousand five hundred के ऊपर कहीं पे भी खुलता है, खुलने के बाद ये सारे लेवल्स forty one thousand five hundred, forty one thousand four hundred और आज का जो क्लोजिंग ये जो रेजिस्टेंस जोन है forty one thousand three fifty to three hundred का, ये सारा लेवल एक सपोर्ट की तरह काम कर सकता है। अगर मार्केट ये सारे लेवल के पास आके कोई भी सपोर्ट का जैसा मतलब एक हैमर टाइप का कैंडल बनाता है तो मैं बाइंग साइड में जाना प्रेफर करूंगा compare to selling side. Selling side में मैं तभी जाऊंगा जब मार्केट ये जो आजकल जो लो है ये ब्रेक करेगा, तब थोड़ा बहुत सेलिंग साइड में जा सकते हैं, लेकिन फिर भी बहुत एग्रेसिव प्लान नहीं करूंगा। उसके लिए मार्केट को फ्लैट टू थोड़ा बहुत गैप डाउन खोलना पड़ेगा। ये जो लास्ट स्विंग है इसके नीचे अगर मार्केट कहीं पे खुलता है, डे के लो के ब्रेक पे हम लोग थोड़ा बहुत ट्रेड ले सकते हैं, बहुत एग्रेसिव प्लान नहीं करेंगे। क्वांटिटी भी हम लोग कम रखेंगे, इधर पॉसिबल हो तो हाफ क्वांटिटी रखेंगे। इनिशियल टारगेट 41,000 तो 40,980 का रहेगा, उसके नीचे 40,850 का रहेगा। अगर ये निकाल देता है तो डाउन साइड में और बड़ा टारगेट हम लोग को दिखा सकता है। लेकिन उसके लिए कंडीशन क्या है, मार्केट को गैप डाउन होना पड़ेगा और नीचे होने के बाद नीचे हॉल्ट करना पड़ेगा। गैप डाउन होकर अगर मार्केट कंटिन्यू ऊपर करे तो हम लोग पुट लेने का कोई सिनेरियो बनता ही नहीं है, हम लोग कॉल लेने मैं प्रेफर करूंगा अभी, ठीक है। अभी अगर मार्केट कल फ्लैट खुलता है, गैप अप गैप डाउन के बारे में बात कर लिया, अगर कल मार्केट 41,300 के आसपास ही कहीं पे खुलता है तो हम लोगों के पास मल्टीपल रेजिस्टेंस है। जब तक ये जोन क्लियर आउट नहीं होता तब तक मैं कोई भी ट्रेड लेना पसंद नहीं करूंगा। अगर ये जोन क्लियर आउट हो जाता है, फ्लो में निकल जाता है, क्लोजिंग मिल जाता है हम लोगों का ये इस लेवल के आसपास, क्योंकि ये मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुका है, यहाँ पे उतना टाइम स्पेंड नहीं करना चाहिए। थोड़ा वोलेटाइल होने के बाद अगर ये ब्रेकआउट कर देता है तब मैं थोड़ा स्टॉप लॉस डाल के छोटा स्टॉप लॉस जगह का अगर लगाने का जगह मिल जाता है तो मैं बाइंग साइड में ज़्यादा प्रेफर करूंगा। आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा कल कैसे ट्रेड करना है bank nifty में। चलिए अभी निफ्टी देख लेते हैं फिफ्टी मिनट्स का टाइम फ्रेम है। निफ्टी में आज अराउंड हंड्रेड पॉइंट्स के आसपास गैप अप देखने के लिए मिला। अभी निफ्टी में कुछ फैक्ट्स है compare to bank Nifty. Nifty अभी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है, उसके पीछे लॉजिक क्या है मैं आपको बता देता हूँ। ये ड्रॉइंग्स ऑफ करता हूँ और डेली टाइम फ्रेम में चलता हूँ। डेली टाइम फ्रेम में आप देख सकते हो निफ्टी में यहाँ पे एक हर्डल था, जैसे bank nifty में हम लोगों ने देखा एक 500 पॉइंट्स का, निफ्टी में एक 200 पॉइंट्स का यहाँ पे मार्केट कंटिन्यूअसली ट्रेड कर रहा था और आज गैप अप होने के बाद ये ब्रेकआउट दे दिया है और 18,000 के ऊपर मार्केट ने क्लोज दे दिया है। ये हम लोग के लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। और उसके ऊपर डायरेक्टली अभी रेजिस्टेंस आ रहा है ऑल टाइम हाई जो कि है 18,096, मतलब 18,000 टू 18,100 का हम लोगों का रेजिस्टेंस अभी निकल के आ रहा है। तो कल का क्या प्लानिंग रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। जो ड्राइंग से थोड़ा ऑन कर लेता हूँ। अभी देखिए लास्ट ये लेवल का मैंने यहाँ पे एक असेंडिंग ट्रायंगल जैसा भी फॉर्मेशन बोला था, अगर मार्केट इस लेवल का थोड़ा फ्लैट खुल खुल जाता है, जैसे ये ब्रेकआउट देगा हम लोगों का एक बहुत ही अच्छा ट्रेड मिल जाएगा। लेकिन मार्केट ने मौका दिया नहीं, मार्केट डायरेक्टली गैप अप खुल गया सौ पॉइंट ऊपर। उसके बाद मार्केट स्लो एंड स्टेडी एक ट्रेड लाइन को फॉलो अप होकर मार्केट अपसाइड में मोमेंटम किया और लास्ट हाफ में तीन बजे के बाद मार्केट ने 18,000 के लेवल को भी ब्रीच कर दिया है। अभी कल का क्या सिनेरियो रहेगा, देखिए मार्केट जब एक इंपॉर्टेंट लेवल को ब्रेक करता है और अपसाइड में क्लोजिंग दे देता है, तो अभी देखिए जैसे bank nifty में डिस्कस किया, निफ्टी का अभी बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहा है, तो अपसाइड में दो सिनेरियो होने का चांसेस है। सबसे ज़्यादा चांसेस क्या है कि मार्केट गैप अप खुल जाए। मार्केट अगर ऑल टाइम हाई के आसपास कहीं पे खुल जाता है, ठीक है, मार्केट अगर इसी लेवल के आसपास कहीं पे खुलता है तो यहाँ से थोड़ा बहुत एक रिजेक्शन लेके एक रिजेक्शन कैंडल बन सकता है, थोड़ा बहुत सेलिंग आ सकता है इस लेवल के आसपास, क्योंकि ऑल टाइम हाई है, इस लेवल के आसपास कोई भी एक शूटिंग स्टार जैसा कोई भी कैंडल बनेगा तो लोग थोड़ा बहुत सेलिंग करना प्रेफर करेंगे। उसके नीचे ऊपर थोड़ा स्टॉप लॉस मिल जाता है, क्योंकि shooting star is a very good candle for selling इस लेवल के आसपास से। तो आज का डे का जो क्लोज है 18,000 या ये जो जहाँ पे मार्केट ने टाइम स्पेंड किया था, इसी लेवल के आसपास थोड़ा बहुत प्राइस आ सकता है, ठीक है। तो अगर गैप अप खुलता है, कोई भी एक शूटिंग चार्ज जैसा कैंडल बनता है, तो उसके ऊपर का स्टॉप लॉस डाल के मैं थोड़ा बहुत सेलिंग प्लान करूंगा। आज का डे का क्लोजिंग और ये लेवल जो है seventeen thousand nine eighty to nine ninety, ये सारा हम लोग का टारगेट रहेगा। और यहाँ पे आने के बाद अगर थोड़ा बहुत हम लोग रिवर्सल प्लान कर सकते हैं इस लेवल के बाद आके थोड़ा बहुत अगर यहाँ पे कोई भी हैमर टाइप का कैंडल मिले जो हम लोगों ने bank nifty में डिस्कस किया, तो यहाँ पे आप थोड़ा बहुत बाइंग प्लान कर सकते हो। आज का डे का तक का आप लोगों का टारगेट रहेगा। अगर वो निकाल देता है तो आप साइड में और बड़ा मोमेंटम कर सकता है। तो दोनों साइड में हम लोग डायरेक्शनल प्लान कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ हम लोग को कंसिडर करना है, मार्केट का सेंटीमेंट पॉजिटिव है, तो जब हम लोग सेलिंग साइड में ले रहे हैं, मतलब हम लोग ट्रेंड के ऑपोजिट ले रहे हैं, तो थोड़ा बहुत हम लोग कॉशियस रहेंगे, स्टॉप लॉस बहुत टाइट रखेंगे और हम लोगों का पोजीशन साइज हाफ हो जाएगा और हाफ से भी अगर कम कर सको तो बेहतर होगा। एनीवे, अगर मार्केट को पॉजिटिव ही रहना है तो ठीक है, अगर मार्केट थोड़ा बहुत फ्लैट खुलता है, अगर इसी लेवल के पास आता है तो हम लोगों का डायरेक्टली ये जो लास्ट एक डोजी कैंडल बना था इसी लेवल के अंदर कहीं पे खुलता है, आज का डे का हाई निकालेगा, हम लोग ब्रेकआउट पे ट्रेड करेंगे, डे हाई तक का मतलब ऑल टाइम हाई तक का हम लोग का टारगेट रहेगा। 18,090 के आसपास प्रॉफिट बुक कर लेना बेटर रहेगा। यहाँ से थोड़ा बहुत सेलिंग आ सकता है। अगर यहाँ पे आके प्राइस होल्ड करके फिर ब्रेकआउट करता है तो इसका नीचे का स्टॉप लॉस डाल के हम लोग अपसाइड में कंटिन्यू कर सकते हैं। ये भी एक जरिया है हम लोग का ट्रेड करने का। लेकिन अगर प्रॉब्लम क्या होगा, मार्केट अगर गैप डाउन खुलता है तो देखिए सेंटीमेंट पॉजिटिव है, सब पॉजिटिव है, अगर इस लेवल पे मार्केट गैप डाउन खुलता है, ये जो सेवन एट एटीन थाउजेंड के मतलब seventeen thousand nine sixty nine fifty ये जो लास्ट स्विंग बना था इसके नीचे कहीं पे खुलता है तो दो चीज़ें यहाँ पे होगा। ये जो ट्रेड लाइन था इसका भी ब्रेकडाउन हो जाएगा, एटीन थाउजेंड का लेवल से मार्केट ने रिजेक्शन ले लिया, ये भी कंफर्म हो जाएगा। तो यहाँ से थोड़ा बहुत सेल ऑफ आ सकता है, डे लो तक का टारगेट रहेगा। अगर डे लो निकाल देता है तो ये जो गैप है ये गैप को फिल करने के लिए नीचे आ सकता है seventeen thousand eight forty eight fifty, ये सारा हम लोगों का नेक्स्ट फाइट पे टारगेट रहेगा। लेकिन उसके लिए गैप डाउन खुलना पड़ेगा, गैप डाउन खुलने के बाद ये सारे लेवल को ब्रेक करना पड़ेगा, तभी हम लोग सेलिंग साइड में प्लान करेंगे। और फिर से बता रहा हूँ, सेलिंग साइड में एग्रेसिव प्लान नहीं करेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट लेवल अभी भी इंटैक्ट है, तो थोड़ा क्वांटिटी को कंट्रोल करके सेलिंग साइड में हम लोग प्लान करेंगे।
तो gap gap up, gap down and flat तीनों में हम लोगों को समझ में आ गया कि निफ्टी का कल का सिनेरियो क्या रहेगा और कैसे हम लोगों को ट्रेड करना है, ठीक है। चलिए कल के intraday के लिए स्टॉक्स देख लेते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करके मुझे सपोर्ट जरूर करना। आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी फीडबैक हो, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और मैंने जो दो वीडियोस के बारे में वीडियो के पहले बोला था वो वीडियो जरूर देख लेना, आपका बहुत हेल्प होगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला स्टॉक है एक्सिस बैंक। यहाँ पे बाइंग और सेलिंग दोनों एंट्री भरा है। मैंने सेलिंग का डेटा यहाँ पे दे दिया है। बाइंग के लिए अगर आप 920 के ऊपर क्लोजिंग बेसिस पे काम करेंगे, 15 मिनट्स की कैंडल अगर क्लोज करता है 920 के ऊपर हम लोग बाइंग करेंगे। 930 तक का इनिशियल टारगेट रहेगा। स्टॉप लॉस आप ब्रेकआउट कैंडल के नीचे बफर रख के भी रख सकते हो, या तो वन इस टू का आपका रेशियो के हिसाब से भी आप स्टॉप लॉस रख सकते हो। सेलिंग साइड में 899 के नीचे क्लोजिंग बेसिस पे सेल करेंगे, 892 का सेकंड टारगेट एंड 886 का सेकंड टारगेट रहेगा। 892 का फर्स्ट टारगेट, 8986 का सेकंड टारगेट रहेगा। स्टॉप लॉस आप 904.50 का, या तो ये जो डे का आज का डे का लो है यहाँ तक भी आप अपना स्टॉप लॉस डाल के कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोग का बीपीसीएल। यहाँ पे बाइंग साइड में एंट्री बन रहा है। अगर मार्केट जहाँ से रिजेक्शन लिया था उसी लेवल से मार्केट थोड़ा बहुत ऊपर जाने का कोशिश किया, यहाँ से थोड़ा बहुत रिजेक्शन कैंडल दिख रहा है। अगर मार्केट थोड़ा बहुत गैप अप खुलता है, इसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है, फिफ्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में हम लोग एंट्री कर लेंगे 306 के ऊपर। 38 का इनिशियल टारगेट रहेगा। अगर 38 का टारगेट अचीव हो जाए आप साइड में कंटिन्यू करें तो कंटिन्यू करना, स्टॉप लॉस इसी लेवल के आसपास टेल कर लेना। 304.60 का इनिशियल स्टॉप लॉस रहेगा। अगर आप चाहे तो ब्रेकआउट कैंडल के नीचे थोड़ा बफर रख के भी स्टॉप लॉस रख के कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोग का हिंदाल्को। यहाँ पे बाइंग और सेलिंग दोनों बन रहा है। अभी देखिए बाइंग का सिनेरियो मैं पहले ही बता देता हूँ। फाइव मिनट्स के ब्रेकआउट में नहीं, फिफ्टीन मिनट्स के ब्रेकआउट पे क्लोजिंग बेसिस में हम लोग एंट्री करेंगे 406.50 के ऊपर। स्टॉप लॉस आप 404.50 का रख के आप साइड में कंटिन्यू कर सकते हो। फर्स्ट टारगेट 4010 410 का रहेगा, सेकंड टारगेट 413 का रहेगा। और अगर नीचे की साइड में मिलता है थोड़ा बहुत गैप डाउन खुलता है 400 जो राउंड लेवल है इसके नीचे अगर 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम में कैंडल क्लोज करता है सेलिंग साइड में जा सकते हैं। इनिशियल टारगेट 397.50 का रहेगा, उसके नीचे कंटिन्यू करे तो कंटिन्यू करना, स्टॉप लॉस यहाँ पे ट्रेल करके ही कंटिन्यू करना, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोग का जेएसडब्ल्यू स्टील। यहाँ पे भी बाइंग एंट्री बन रहा है। अभी यहाँ पे लॉजिक क्या है मैं बता देता हूँ। मार्केट यहाँ पे खुला, मल्टीपल टाइम इस लेवल से मार्केट ने इंजेक्शन लिया था, यहाँ से मार्केट कंटिन्यूसली फॉलो हुआ। आज मार्केट फिर से थोड़ा बहुत डोजी के आसपास खुला और कंटिन्यूसली उसी लेवल के अंदर मार्केट ट्रेड किया। तो इसी लेवल के आसपास अगर ट्रेड किया तो ये रेंज है, रेंज का ब्रेकआउट पे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस भी है, इसके ऊपर क्लोजिंग बेसिस पे ट्रेड करेंगे 678 के ऊपर 683 का फर्स्ट टारगेट, 689 का सेकंड टारगेट रहेगा, 675 का स्टॉप लॉस डाल के अपसाइड में आप कंटिन्यू कर सकते हो। आज के वीडियो के लिए इतना ही।